देश में कोरोना की दूसरी लहर अपना कहर इस कदर पर पा रही है कि भारत में मौत का आंकड़ा तीन लाख के पार पहुंच गया है। करीब डेढ़ साल से भारत इस महामारी से जूझ रहा है, लेकिन अब कोरोना ने भारत में सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। भारत में कोरोना से मरने वाले मरीजों की संख्या रविवार को तीन लाख के पार पहुंच गई। देश में पिछले साल तेरह मार्च को संक्रमण से पहली मौत हुई थी। इसके चौदह महीने दस दिन बाद मौतों की संख्या तीन लाख हो गई है। अब तक कुल तीन लाख दो हजार सात सौ चौवालीस लोगों की इस महामारी का की वजह से जान जा चुकी है। देश में कोरोना की दूसरी लहर कमजोर जरूर पड़ने लगी है, लेकिन मरने वालों की संख्या कम नहीं हो रही है। मई में हर रोज करीब पैंतीस सौ मौतें हुई हैं। ये पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा है। नमस्कार, स्वागत है आपका NEWZ WORLD INDIA में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी। कोरोना ने कई देशों में अपना कहर बरपाया है, लेकिन सिर्फ दो देश ऐसे हैं जहां तीन लाख से ज्यादा लोगों की जान चली गई हो। इनमें अमेरिका सबसे पहले नंबर पर है और ब्राजील दूसरे नंबर पर। अमेरिका में संक्रमण से छह लाख और ब्राजील में संक्रमण से चार लाख से ज्यादा लोगों की जान चली गई। दूसरी लहर के पीक पर पहुंचने से पहले देश में एक दिन में चार लाख तक मामले सामने आए। ये संख्या अब घटकर ढाई लाख पर आ गई है। हालांकि ये दुनिया में अब भी सबसे ज्यादा है। बता दें कि दुनिया भर में कोरोना अब तक करीब पैंतीस लाख लोगों की जान ले चुका है। इनमें तीन लाख भारतीय भी शामिल हैं। इस हिसाब से दुनिया में कोरोना से मरने वाला हर तेरहवां शख्स भारतीय था। भारत में एक लाख मौतें एक महीने से कम समय में हुई। भारत में मौत का आंकड़ा पिछले साल इतना नहीं था जितना इस साल बढ़ा है। देश में कोरोना से मौतों की संख्या एक लाख तक पहुंचने में करीब साढ़े छह महीने लगे थे। एक से दो लाख होने में सात महीने से कुछ कम वक्त लगा। वहीं दो से तीन लाख मौतें एक महीने से भी कम समय में हो गई। इस दौरान शमशान में लगातार जलती चिताओं, नदी में बहते शव और गंगा किनारे लाशों के दफनाने की कई फोटोज भी सामने आई। हालांकि दिल्ली में जिस तरह से दूसरी लहर से स्थिति खराब हुई थी, ऐसे में दिल्ली में अब नए मामलों में काफी गिरावट आई है। दिल्ली में नए केस घटकर दो हज़ार से कम हुए। दिल्ली में कोरोना के मामले घटने का सिलसिला जारी है। रविवार को यहां सोलह सौ पचास नए केस मिले। तीस मार्च के बाद यहां इतने कम केस सामने आए हैं। तब नौ सौ बानवे लोगों में संक्रमण की पुष्टि हुई थी। इस दौरान एक सौ नवासी मरीजों की मौत भी हो गई थी। लगातार दूसरे दिन मरने वालों की संख्या दो सौ से कम रही। मरीजों के आंकड़ों के साथ ही दिल्ली में पॉजिटिविटी रेट भी लगातार कम हो रहा है। अब ये दो दशमलव चार दो परसेंट हो गया है। इसके बावजूद सरकार ने लॉकडाउन एक हफ्ते के लिए बढ़ा दिया है। उधर दिल्ली से सटे हरियाणा में भी राज्य सरकार लॉकडाउन इकतीस मई तक बढ़ा चुकी है।
मुख्य सचिव विजयवर्धन ने अपने आदेश में कहा है कि पहले 24 मई तक लगाई गई पाबंदियां 31 मई की सुबह 4 बजे तक बढ़ा दी गई हैं। चलिए अब देश में कोरोना के मामलों की बात कर लेते हैं। लगातार दूसरे दिन नए केस ढाई लाख से कम सामने आए। देश में कोरोना की दूसरी लहर की रफ्तार धीमी होने लगी है। रविवार को देश में दो लाख तेईस हजार नए केस सामने आए हैं। ये पिछले एक महीने में एक दिन में मिले मरीजों की सबसे कम संख्या है। शनिवार को दो लाख चालीस हजार लोगों में कोरोना की पुष्टि हुई थी। तब पैंतीस दिन बाद नए संक्रमितों का आंकड़ा ढाई लाख के नीचे आ गया था। इससे पहले सोलह अप्रैल को दो लाख चौंतीस हजार लोग कोरोना संक्रमित पाए गए थे। हालांकि महामारी की वजह से जान गंवाने वालों का आंकड़ा अब भी चिंता का सबब बना हुआ है। पिछले 24 घंटे में देश में कोरोना की वजह से चार हजार चार सौ बावन लोगों की जान गई। हालांकि राहत की बात यह रही कि इस दौरान तीन लाख से ज्यादा लोग ठीक भी हुए हैं। इस तरह देश में एक्टिव केस यानी इलाज करा रहे मरीजों की संख्या तिरासी हजार आठ सौ इकसठ की गिरावट देखी गई है। फिलहाल देश में सत्ताईस लाख सोलह हजार कोरोना संक्रमितों का इलाज चल रहा है। बीते दिन रिकॉर्ड इक्कीस लाख तेईस हजार टेस्ट हुए। भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद के मुताबिक देश में शनिवार को coronavirus के लिए इक्कीस लाख तेईस हजार सात सौ बयासी सैंपल टेस्ट किए गए। ये सिर्फ भारत में ही नहीं बल्कि दुनिया में एक दिन किए गए टेस्ट का सबसे बड़ा आंकड़ा है। देश में अब तक कुल बत्तीस करोड़ छियासी लाख सात हजार नौ सौ सैंतीस सैंपल टेस्ट किए जा चुके हैं। हालांकि कोरोना की दूसरी लहर को देखते हुए केंद्र सरकार की तरफ से तो लॉकडाउन नहीं लगाया गया, लेकिन हाँ, राज्यों ने लॉकडाउन जैसी पाबंदियां जरूर लगाई थी। उन्नीस राज्यों में लॉकडाउन जैसी पाबंदियां। देश के उन्नीस राज्यों में पूर्ण लॉकडाउन जैसी पाबंदियां हैं। इनमें हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, दिल्ली, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, मध्य प्रदेश, Maharashtra, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, मिजोरम, गोवा, तेलंगाना, पश्चिम बंगाल और पुडुचेरी शामिल है। यहाँ पिछले लॉकडाउन जैसे ही कड़ी प्रतिबंध लगाए गए हैं। तेरह राज्यों केंद्र शासित प्रदेश में आंशिक लॉकडाउन। देश के तेरह राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में आंशिक लॉकडाउन है, यानी यहाँ पाबंदियां तो हैं लेकिन छूट भी हैं। इनमें पंजाब, जम्मू कश्मीर, लद्दाख, उत्तराखंड, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, मेघालय, नागालैंड, असम, मणिपुर, त्रिपुरा, आंध्र प्रदेश और गुजरात शामिल हैं। पिछले साल देश जब कोरोना की पहली लहर से जूझ चुका था तो एक समय ऐसा भी आ गया था कि भारत में स्थिति काफी सुधर गई थी और भारत उन देशों में शामिल हो गया था जहां कोरोना के कम मामले थे। लेकिन अब जिस तरह से भारत कोरोना से गई लोगों की मौत के आंकड़े में तीसरे नंबर पर आ गया है, ये वाकई चिंता का विषय है। इसीलिए सावधानी बरतना बहुत जरूरी है। बार-बार हाथ धोते रहिए, मास्क लगा कर रखिए और सोशल डिस्टेंसिंग का जरूर ख्याल रखिए। नमस्कार।